एक if statement, if का मतलब होता है यदी, यदी हाँ, तो हम कुछ कारे करेंगे, और यदी हाँ नहीं है, इसका मतलब यदी true नहीं है, तो हम कुछ और कारे करेंगे, इसके लिए हम एक button, और साथ में एक text box का, box का इस्तबार करेंगे, text box को हम इसके की से खीच के, और drag करके यहां पर ले आएंगे, यहां जीजे की text box है, इसका नाम text box 1 है, तो हम जब बनाएंगे, तो हम text box 1 करेंगे, इस click me के अंदर जाते हैं, अब देखिए, if के लिए हम if लिखते हैं, यदी, इस कार्थ होता है, यदी, अब हम bracket लगाएंगे इस bracket का अर्थ यह है, इसके अंदर या तो 0 value हैंगे, या 1 आएंगे, अगर 1 होगी, तो इसके अंदर, जो braces के अंदर, हम instructions लिखेंगे, वो execute होबाएंगे, और अगर यहां पर if के अंदर, यहां 0 आदाता है, यारे कोई ने expression evaluate होके 0 आता है, इसके अंदर हम देखिए, जैस इसे, जो हमने text box बनावा है, इसके अंदर हम text लिखेंगे, और यह देखिएंगे, और यह देखिएंगे कि, इसके अंदर हम क्या दाता है, अगर हम RAM डालते हैं, तो यह true होजाएगा, और इसके अंदर हम, कोई भी, instruction execute कर दाता है, मैं अभी फिलाल के रिए, यहां पर message box ल देखिएंगा, लेकिन आप इसके अंदर, कोई भी, expression to evaluate, यह instruction to evaluate करासे, show, इस show के अंदर, अब कोई भी, string गिरते हैं, कि, इसे, पता चाहिए, कि, यह true हो गया है, इसके अंदर, लेकिन इसमें एक बात देखिएं, कि, यहां पर पर देखिएंगे, यहां पर देखिएंगे जिसे हम single equal लगाते हैं, तो जैसे राम की value आपको right hand side में देखिएंगे, इसको assign बिलेगे, लेकिन हमें इसको check करना है, यहां क्या दाए हाथ के value से equal है, इसने हम double equal लगाते हैं, देखिएंगे, यह चलता है कि लिए, हम देखिएंगे, यहां पर एक button है, यहां पर text box है, text box में हम कोई line type करते हैं, जो सिप्ता हो, हम click में करते हैं, यहां पर कोई भी गदिविदी नहीं हुई, लेकिन जैसी हम राम इस पर click करेंगे, तो हम देखिएंगे कि यहां पर yes है, और यही हम चाहते हैं, अब इससे आ इसके बाद हम लगाते हैं, इसके बाद हम लगाते हैं, else, यहां पर हम देखिएंगे कि जो if में true नहीं हो पा रहा है, उसके अनुसार ही, यहां पर instruction execute कराने कोशिश करेंगे, जैसे मैं फिर से यह message box शो कराता हूं, आप देखिए कि no करते हैं, इसको चलाते हैं, जब आग राम डालेंगे, yes आएगा, और अगर राम नहीं डालेंगे, तो no आएगा, और फिर से राम नहीं डालते हैं, आप और भी इसमें फिर बदल कर सकते हैं, जैसे आपने if किया, एक साथ चेक करना हो जाते हैं, तो else if करते हैं, और एक लिशन हो डाल दीजिए, textbox.text is equal to sham, अगर ये राम है, तो yes होगा, और अगर ये शाम है, तो no, और ये अगर आरही है, इसका मत्रभी आपर हमने, तो हमने sign miss किया है, तो बदल कर आते हैं, अब हम यहां राम डालेंगे, जैस आएगा, शाम डालेंगे, no, ये है if or else condition, अब आप एक्टिस करिए, आज के लिए नहीं, अब बाद, आज के लिए नहीं, अब बाद,